Hello friend, welcome to stock research centre. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं जियो फाइनेंशियल सर्विस के स्टॉक के बारे में। जियो फाइनेंशियल सर्विस को हम ऑलरेडी भी डिस्कस कर चुके हैं कई बार, बट आपके कंटिन्यूअसली यहाँ पे कमेंट आ रहे थे जिसके कारण हमको फिर से यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस को अपने चैनल पे डिस्कस करना पड़ रहा है। कमेंट ये आ रहे हैं कि सर यहाँ पे जो प्राइस मूवमेंट आपने बोला था वो प्राइस मूवमेंट तो हुआ, बट जिस लेवल पे ये स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है क्या यहाँ से अगेन अपसाइड पॉसिबल है कि नहीं है। ये जो वीडियो हम डिस्कस कर रहे हैं आपके सामने, जो स्टॉक डिस्कस कर रहे हैं, ये ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस से है, ना कि यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट पर्पस से। अगर आपको कोई भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसर्न जरूर करें, उसके बाद ही किसी स्टॉक में यहाँ पे निवेश करें, क्योंकि स्टॉक मार्केट में प्रॉफिट भी होता है और लॉस भी होता है। तो प्रॉफिट और लॉस दोनों यहाँ पे आपके ही हैं, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करने के बाद ही किसी स्टॉक में यहाँ पे निवेश करें। बात करते हैं यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस की, तो आ जाते हैं यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस का यहाँ पे जो फाइनेंशियल है वो अगर आपको देखना है तो यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे एपिक पेन ले लेते हैं ताकि आपको बताने में यहाँ पे हमको आसानी हो। ये आ गया हमारा एपिक पेन, थोड़ा सा ये यहाँ पे अगर हम बात करते हैं जो जियो फाइनेंशियल सर्विस का मार्केट कैप है वो यहाँ पे 2 लाख करोड़ के पार चला गया है, 2,20,000 करोड़ के आसपास। करंट जो प्राइस है वो यहाँ पे 345 के आसपास है। 375-74 का इसने हाई बनाया था और इस साल का जो लो था वहाँ ये था 203 का। हमने 230 के प्राइस रेंज पे यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस को अपने चैनल पे डिस्कस किया था, बोला था कि यहाँ पे जो प्राइस टू बुक वैल्यू है उसमें बहुत ज्यादा गैप है। अब यहाँ पे अगर बात करें प्राइस टू बुक वैल्यू यहाँ पे अब 2 टाइम्स हो गई है, उस टाइम पे करीबन यहाँ पे 1.3 टाइम्स थी। तो अब जो प्राइस टू बुक वैल्यू है ये धीरे धीरे इसका जो गैप है वो यहाँ पे बढ़ता जाएगा। जैसे जैसे यहाँ पे कंपनी प्रॉफिट पोस्ट करती जाएगी उसके कारण यहाँ पे स्टॉक प्राइस में मोमेंटम होता जाएगा, तो ये जो प्राइस टू बुक वैल्यू का गैप है वो यहाँ पे कंटिन्यूअसली इंक्रीज होता जाएगा। अगर यहाँ पे देखें ROCE और ROE यहाँ पे कंपनी की अभी नहीं दिखाई गई है क्योंकि यहाँ पे अभी कंपनी स्टार्ट ही वर्क करना चालू हुआ है। फेस वैल्यू अगर आप देखोगे तो फेस वैल्यू यहाँ पे 10 है। आ जाते हैं नीचे, इसके बाद यहाँ पे चार्ट पे देख सकते हो यहाँ पे एक तरफा यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिला है जियो फाइनेंशियल सर्विस में। हमने यहाँ पे 230 के आसपास डिस्कस किया था इस प्राइस बैंड के आसपास, उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यूअसली यहाँ पे मूवमेंट हुआ और 375 का लेवल यहाँ पे इसने हाईएस्ट गेन किया। इसके बाद आ जाते हैं एनालिसिस में, यहाँ पे पीयर कंपेरिजन में अगर आप देखोगे बजाज फाइनेंस यहाँ पे टॉप पे है, उसके बाद बजाज फिनसर्व है, बजाज होल्डिंग यहाँ पे चौथे नंबर पे है, तीसरे नंबर पे जियो फाइनेंशियल सर्विस है। पहले भी यहाँ पे जब हमने डिस्कस किया था तब तीसरे नंबर पे ही यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस था।
पीयर हो गया, पीयर के बाद क्वार्टर रिजल्ट यहाँ पे कैसे हैं? क्वार्टर रिजल्ट यहाँ पे कमजोर आए थे, जिसके कारण यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस के शेयर में थोड़ा सा गिरावट देखने को मिला था। 290 का जो लेवल था वो यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस ने टच किया। उसके बाद जैसे यहाँ पे रिजल्ट आए उसके बाद यहाँ पे गिरावट हुई और करीबन 260 के लेवल पे आके सपोर्ट लिया और उसके बाद फर्दर यहाँ पे रैली एक्सटेंड हुई और 375 के लेवल तक यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस ने टच किया, 374 का लेवल। ये देख सकते हो क्वार्टर के रिजल्ट जो हैं ये आपके सामने रखे हुए हैं। जो नेट प्रॉफिट है वो यहाँ पे थोड़ा सा लास्ट क्वार्टर से भी डिक्लाइन हुआ है और इसके पहले वाले क्वार्टर से भी नेट प्रॉफिट कम आया है। टैक्सेस इन्होंने सबसे ज्यादा पे किया है दिसंबर 2023 के क्वार्टर में, ये भी देख सकते हो। ईयर वाइज अगर आप रिजल्ट देखोगे तो ईयर वाइज भी यहाँ पे देख सकते हो, टोटल जो सेल्स है ईयर वाइज 45 करोड़ की हुई है और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 31 करोड़ का आया है। अदर इनकम में 10 करोड़ का यहाँ पे देख सकते हो, अदर इनकम भी यहाँ पे इंक्लूड है। उसके बाद यहाँ पे नेट जो प्रॉफिट आया है वो यहाँ पे 31 करोड़ के आसपास आया है। अब बात करते हैं बैलेंस शीट की। बैलेंस शीट के भी हम बात किए थे, कंपेयर भी किए थे कि बजाज फाइनेंस से यहाँ पे जियो फाइनेंशियल सर्विस कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और कितना ज़्यादा इनका जो बिजनेस है वो यहाँ पे बढ़ सकता है। अगर रिजर्व देखोगे, रिजर्व यहाँ पे इनका जो है 1,09,278 करोड़ के आसपास है, जबकि बजाज फाइनेंस के पास यहाँ पे जो रिजर्व था वो यहाँ पे 60 करोड़ के आसपास था, 60,000 करोड़ के आसपास सॉरी। तो जस्ट उनसे जो रिजर्व है यहाँ पे इनका ज्यादा है और बिजनेस यहाँ पे चालू होना स्टार्ट हो गया है। बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की। इन्वेस्टर यहाँ पे कौन कौन है, प्रमोटर के पास कितना माल पड़ा हुआ। प्रमोटर के पास यहाँ पे 46% माल था, उन्होंने अपना स्टेक बढ़ाया प्रमोटर ने और यहाँ पे 47.12 टका कर लिया। FII ने थोड़ा सा स्टेक को कम किया और DII ने भी यहाँ पे थोड़ा सा स्टेक को कम किया। और बात करें पब्लिक की, तो पब्लिक ने यहाँ पे स्टेक को मतलब पब्लिक के ऊपर माल छोड़ा गया तो यहाँ पे पब्लिक का जो स्टेक है वो यहाँ पे बढ़ गया है। टेक्निकल चार्ट पैटर्न की अगर बात करते हैं वो भी देख लेते हैं, टेक्निकल चार्ट पैटर्न क्या बोल रहा है जियो फाइनेंशियल सर्विस में। ये देख सकते हैं ये एक ट्रेंड लाइन पे काम करने लगा है। ये देखो, ये पूरा का पूरा ये जो ट्रेंड लाइन है इस पे काम करने लगा है। अगर यहाँ से फर्दर मूवमेंट एक आता है तो ये करीबन 380 के लेवल के आसपास एक रेजिस्टेंस फेस करेगा और फिर से यहाँ पे 350 के आसपास सपोर्ट लेता हुआ आने वाले टाइम में दिखाई पड़ेगा। तो ये चीजें होती रहेंगी मार्केट में और रिजल्ट अगर कमजोर आता है, डिप मिलती है, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी ये होती है अपने ये अच्छे क्वालिटी के स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाने के लिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पे नए बने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।